Hello friends, welcome to my channel LearningArena. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे textual question answers poem Cart Driver, जिसके पोइट Padma Sachdev जी हैं। ये क्लास नाइन्थ की poem है। इन क्वेश्चन आंसर्स को समझने से पहले हमें इस poem को समझना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपने अभी तक हमारा video नहीं देखा है जहाँ पे हमने इस poem को थॉरली डिस्कस किया है, तो प्लीज़ पहले आप वो video देखें। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे चुके हैं और आप आई आइकन दबा करके भी उस video को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
हमारा टेक्स्ट बुक का पहला क्वेश्चन इस तरह है, why is the bulbul afraid? Why does the bulbul want to hasten to its nest? Question में हमसे पूछा गया है कि बुलबुल घबरा क्यों गई थी और बुलबुल अपने घोंसले की ओर क्यों जाना चाहती थी। इसके आंसर में हम लिखेंगे, the bulbul is afraid because it has heard some sound. It want to hasten to its nest because its little ones are there and it doesn't want any harm should come to them. बुलबुल घबरा इसलिए गई थी क्योंकि उसने एक आवाज़ सुनी थी और वो अपने जंगल में अपने घोंसले की तरफ इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि उस घोंसले में उसके छोटे-छोटे बच्चे थे और वो नहीं चाहती थी किसी भी तरह का कोई भी हार्म उसके बच्चों को हो, इसीलिए वो घोंसले की ओर जाना चाहती थी। सेकंड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि why does the bulbul hide itself in the bushes? बुलबुल ने अपने आप को झाड़ियों में क्यों छुपा लिया? इसके आंसर में हम लिखेंगे, the bulbul hears the sound of wheel and the sound of leaves crackling. The bulbul is scared and hide itself in the bushes to observe the source of sound. बुलबुल ने पहिए की आवाज़ सुनी थी और उसने आवाज़ सुनी थी सूखे पत्तों के टूटने की, और उस आवाज़ से डर करके बुलबुल जो थी वो झाड़ियों में छुप गई और वो झाड़ियों में छुप करके उस आवाज़ के सोर्स को पता करना चाहती थी कि वो आवाज़ आखिर आ कहाँ से रही है। थर्ड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, what does the bulbul imagine, कि बुलबुल क्या इमेजिन करती है। इसके आंसर में हम लिखेंगे, the bulbul imagine that the cart has stumbled. बुलबुल ने ये इमेजिन किया कि जो वो बुल कार्ट है वो स्टम्बल हो गई है, गिर गई है, जिस वजह से हुक्का of the driver has fallen, जिस वजह से ड्राइवर का जो हुक्का था वो गिर गया है और उस हुक्के की गिरने की वजह से जंगल में आग लग गई है। बुलबुल ने ऐसा इमेजिन किया कि जंगल में आग लग गई है हुक्का गिरने की वजह से।
फोर्थ क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि what feeling does Bulbul's imagination arouse in the reader, कि बुलबुल की इमेजिनेशन से किस तरह की फीलिंग इस poem को पढ़ने वालों के मन में आती है। इसमें हम लिखेंगे the reader feel sad at the bulbul's plight. One feel sympathy for the bulbul who wants to save her children but unable to do so because she is gripped by fear. बुलबुल की इस कंडीशन पे हमें बहुत दुख भी होता है और हमें बुलबुल के लिए सिंपैथी भी आती है, क्योंकि बुलबुल अपने बच्चों को बचाना चाहती है जो कि वो नहीं कर पा रही है, क्योंकि वो डर की वजह से जकड़ गई है, रुक गई है, एक ही जगह पे फ्रीज हो गई है। फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है why is the poem named cart driver, कि इस poem का नाम CART DRIVER क्यों रखा गया। तो आंसर देखते हैं, all the fear is generated by the cart driver who has fallen asleep. पूरा का पूरा डर इस poem में जो माहौल बना है डर का, वो CART DRIVER की वजह से बना है, क्योंकि वो सो गया है। The cart driver is sleeping and his eyes are also covered. Cart driver सो चुका है और उसकी आंखें बंद हैं और उसकी आंखों के ऊपर उसकी टर्बन का कपड़ा भी आ गया है, जिस वजह से वो कुछ भी नहीं देख पा रहा है। He is he will be unable to see hookah overturning and may not be in position to prevent the fire. सोने की वजह से वो इस कंडीशन में नहीं होगा कि उस, वो देख सके कि उसका हुक्का पलट चुका है और उसके पलटने से जंगल में आग लग गई है और वो उस आग को रोक नहीं पाएगा। इसीलिए इस poem का नाम CART DRIVER रखा गया है। तो दोस्तों, इस poem में हमसे जो बात बताया गया है वो हमें बताया गया एक डर के माहौल के बारे में। तो हमारी लाइफ में भी काफ़ी कुछ ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है कि हमें भी किसी ना किसी चीज़ से डर लग जाता है। तो मैं चाहूँगा कि आप भी मुझे अपने उस डर के बारे में बताएं, चाहे वो रियलिटी में है या फिर आपकी इमेजिनेशंस में है, जो किसी भी तरह का डर है आप उसके बारे में मुझे बताएं। आप प्लीज़ अपनी इस एक्सपीरियंस को जो है कमेंट में लिखें और मुझे ज़रूर बताएं कि किस तरह का डर आपने एक्सपीरियंस किया है रियलिटी में भी और इमेजिनेशन में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि वो कौन सी इमेजेस हैं जो पोइट ने यूज़ करी हैं एक एटमॉस्फेयर, डर और साइलेंस का एटमॉस्फेयर इस poem में बनाने के लिए। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे fearful silence of the forest, sound of the paws of bulbul, bulbul with ear raised, sound of the wheel and dry leaves, can not lift it legs out of fear. इसके अलावा हम लिख सकते हैं फायर इन द फॉरेस्ट, और भी काफ़ी इमेजेस हैं जो पोइट ने यूज़ करी हैं। देखिए, उन्होंने यूज़ करा है कि जंगल में काफ़ी डर था, का माहौल बना हुआ था, शांति थी ऐसी, हमें बुलबुल के पैरों की आवाज़ तक सुनाई दे रही थी। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा सन्नाटा रहा होगा। बुलबुल के कान एकदम अलर्ट थे, एकदम सतर्क थे, वो किसी भी तरह की साउंड को पिक करने के लिए एकदम रेडी थे। पहियों की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जिन पहियों के चलने से सूखे पत्तों के टूटने की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। बुलबुल अपनी टांग भी उठा नहीं पा रही थी डर की वजह से। तो ये सभी वो इमेजेस हैं जिनसे हमें पोइट ने ये बताने की कोशिश की है कि वहाँ पे काफ़ी डर का और शांति का माहौल था। अब लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो एक डिस्कशन क्वेश्चन है। डिस्कशन क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है, the poem reveals a tussle between the love of a mother has for her children and the love the mother has for her own self. इसमें, इस डिस्कशन में उन्होंने हमसे ये पूछा गया है कि एक माँ का अपने प्रति प्यार और अपने बच्चों के लिए प्यार, इसके बीच में एक झगड़ा सा बताया है कि वो चूज़ नहीं कर पा रही है, तो इस पर डिस्कस किया जाए। और जहाँ तक मुझे लगता है कि इस पोइम में तो कोई भी कन्फ्यूजन नहीं है, ना तो मेरे माइंड में और शायद ना ही बुलबुल के माइंड में कि उसको क्या करना है। बुलबुल अपने बच्चों के पास जाना चाहती है, वो उनके पास जाना चाहती है, वो अपने बच्चों के लिए जो प्यार है वो उसी को ही प्रायोरिटी देना चाहती है, लेकिन वो फ्रोज़ हो चुकी है, वो इमोबिलिटी में है, वो नहीं चल पा रही है। क्यों और क्यों? सिर्फ और सिर्फ डर की वजह से जो उसका उसके बच्चों के लिए है। अगर हम रियलिटी में भी देखें तो एक माँ का प्यार जो होता है अपने बच्चों के लिए वो सबसे ज़्यादा होता है। एक माँ का प्यार अपने बच्चों के लिए जो है वो शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। बच्चों का बचपन से ही अगर हम देखें तो बच्चों की काफ़ी केयर जो है वो माँ करती है, उनके खाने पीने से लेकर के सब कुछ, सब कुछ माँ करती है। और अगर उन बच्चों के ऊपर कोई भी खतरा होगा तो मुझे नहीं लगता है कि एक माँ अपने आप को रोकेगी कि वो उस खतरे को अपने बच्चों से ना टाले या अपने आप को बचाने की कोशिश करेगी या नहीं मैं नहीं जाऊँगी शायद मैं भी उस खतरे में पड़ जाऊँ, ऐसा कभी नहीं होगा। माँ जो है वो हमेशा अपने बच्चे की हेल्प करने के लिए बिल्कुल तैयार रहती है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? आप इसको भी डिस्कस करें, अपनी फैमिली से डिस्कस करें, अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करें, अपने क्लासमेट्स के साथ डिस्कस करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ हमारी ये टेक्सचुअल क्वेश्चंस ख़त्म होते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं इस टॉपिक के नोट्स जो हैं वो भी लिंक में दे दूंगा, आप वहां से इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.